क्वेश्चन आपके सामने, ध्यान से देखिएगा क्या कहता है, क्योंकि एमओएस के क्वेश्चन है ये। कहता है कैलकुलेट ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है sir, each of the following independent situation. अब ब्रेक इवन पॉइंट इसने पूछ लिया है। पहले क्वेश्चन में दे रखा है आपको केस नंबर वन, आपको पहले में कहता है सर एफसी बता रहे हैं हम आपको दस हजार है, और सर पीवीआर बता दिया, पीवीआर बता दिया फिफ्टी परसेंट। तो आपको पता है ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला जी पता है, FC divided by PVR into में हंड्रेड कह लो या फिर यहाँ पॉइंट में लगा लो आप। सर जवाब आता है दस हज़ार डिवाइडेड बाय फिफ्टी इंटू में हंड्रेड, तो ये आ गया सर बीस हज़ार। तो ये आ गया हमारा बीस हज़ार। मैं कैलकुलेटर पे भी साथ के साथ करता जाऊँगा, बीस हज़ार, ठीक है सर। केस नंबर टू, ये तो बिल्कुल बच्चों वाला सवाल था। केस नंबर टू देखते हैं सर। केस नंबर टू में क्या कहता है कि फिक्स, आ, फिक्स कॉस्ट दे रखा है पंद्रह हज़ार और कंट्रीब्यूशन दे रखा है तीन रुपये पर यूनिट। तो सर फिक्स कॉस्ट दे रखा है आपको पंद्रह हज़ार और सीपीयू दे रखा है कंट्रीब्यूशन पर यूनिट कितने रुपए, तीन। तो सर ब्रेक इवन पॉइंट का एक ये भी तो फार्मूला होता है यूनिट के टर्म्स में fix cost divided by CPU. तो सर फिक्स कॉस्ट पंद्रह हज़ार डिवाइडेड बाई तीन, तो ये पाँच हज़ार। ये जो हमारा ब्रेक इवन पॉइंट आया है वो यूनिट के टर्म्स में आया है, ठीक है ना। ये ब्रेक इवन पॉइंट हमारा यूनिट्स के टर्म्स में आया है। देखिए फटाफट करते जाते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कर दिया, टू कर दिया, हम आ जाते हैं थ्री पे। Sir three, margin of safety दे रखा है twenty percent. Sir M O S margin of safety twenty percent, तो आपको पता है ना, अभी करा था बहुत सारा क्वेश्चन। तो हम मान लेते हैं हमारा सेल्स रहा होगा हंड्रेड, तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी ये है, तो इसमें से माइनस करेंगे तो ब्रेक इवन पॉइंट जो है, ब्रेक इव-, ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है हमारा हंड्रेड माइनस में M O S margin of safety. तो सर ये आ गया हंड्रेड माइनस में twenty is equal to eighty percent के टर्म्स में आएगा ये भी, ठीक है। चलिए जी सर तीसरा भी हो गया। चौथा पॉइंट, केस नंबर चार, केस नंबर चार। कहता है सर फिक्स कॉस्ट है नब्बे हज़ार, नौ हज़ार, वेरिएबल टू सेल्स रेशो है सिक्सटी परसेंट, एफ सी दे दिया आपको नौ हज़ार और वेरिएबल कॉस्ट का रेशो दे दिया आपको कितने, सिक्सटी परसेंट। तो सर पीवीआर पता है क्या होता है? पीवीआर होता है हंड्रेड माइनस में वीसी का परसेंटेज, पहले लिखा है हमने, तो ये आ जाएगा हमारा फोर्टी परसेंट। तो पीवीआर पता चल गया। आओ लो जी लो, ब्रेक इवन पॉइंट तो बड़े आसानी से निकल जाएगा। कैसे निकलेगा ब्रेक इवन पॉइंट? नौ हज़ार डिवाइडेड बाय फोर्टी, तो जीरो पॉइंट फोर कर देते हैं, परसेंटेज हटा दिया मैंने, नौ हज़ार डिवाइडेड बाय फोर, सारे तरीके से मैं करके दिखा रहा हूँ, बाईस हज़ार पाँच सौ। कोई दिक्कत? हम पांचवें केस पे आ चुके हैं, है ना। पांचवें केस में कहता है सर एक्चुअल सेल्स है पचास हज़ार, मार्जिन ऑफ सेफ्टी है थर्टी परसेंट। तो अब मैं ये नहीं बताऊंगा, आपको करना है ये। एक्चुअल सेल्स दे रखा है, एक्चुअल सेल्स में से मार्जिन ऑफ सेफ्टी जब घटा दोगे तो क्या बचेगा? ब्रेक इवन पॉइंट, लास्ट वाले में किया था, ये आप करिएगा, ये होमवर्क। प्रॉफिट दे रखा है आपको, मार्जिन ऑफ सेफ्टी दे रखा है आपको, वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है। तो सर ये चैलेंजिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए इसको निकाल के दिखाते हैं। थोड़े सी जगह बना लें और जगह बना लेते हैं। चलिए मैं करने जा रहा हूं सिक्स। कहता है सर प्रॉफिट थर्टी थाउजेंड के, ओके यहां से स्टार्ट करते हैं। Case number six, profit thirty thousand, margin MOS, MOS कुछ कुछ याद आया, बीस परसेंट और वीसी सेवेंटी परसेंट दे रखा है आपको। ए, मैंने एमओएस का फॉर्मूला बताया था sir, MOS is equal to profit divided by divided by PVR, कुछ ऐसा बताया था मैंने, profit divided by PVR, MOS का फॉर्मूला। आपको यहाँ पे पीवीआर नहीं पता क्वेश्चन में, तो हम एक काम करते हैं पीवीआर निकाल लेंगे। पीवीआर क्यों निकालोगे सर? ताकि हम प्रॉफिट निकाल पाए। तो पीवीआर कैसे निकालोगे सर? एमओएस दे रखे हैं आपको, वाइट ले लेते हैं, एमओएस दे रखा है आपको ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी ले लो, परसेंटेज परसेंटेज सारा कैंसिल हो जाएगा। प्रॉफिट कितना है हमारा? तीस हजार। पीवीआर हमें नहीं पता, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे तो सर पीवीआर आ जाएगा तीस हज़ार है ना, तीस हज़ार और डिवाइडेड बाय ट्वेंटी और डिवाइडेड बाय हंड्रेड, ये आ जाता है हमारा पंद्रह परसेंट। परसेंटेज वगैरह लगा के मैंने देखा तो मेरा पीवीआर आ गया पंद्रह परसेंट। और आपको पीवीआर मैं अगर थर्टी आएगा, एक मिनट रुकिए, इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ, ये अभी रुक जाइए एक मिनट, सिर्फ एक मिनट का टाइम दीजिए। मैं यहाँ से ब्रेक इवन पॉइंट निकालूंगा, इसको हटाते हैं। अरे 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 अरे, ओ माय गॉड, क्वेश्चन का इरेजर से मिटा देते हैं। वीसी दे रखा था आपको सेवेंटी परसेंट, तो you know आप पीवीआर ऐसे निकाल सकते हो, हंड्रेड माइनस में वीसी का परसेंटेज। तो सर हंड्रेड माइनस वीसी परसेंटेज करोगे तो थर्टी परसेंट आएगा, ठीक है, ऐसे निकाल लेते हैं। क्वेश्चन में क्या निकालना है sir? Break even point. Break even point का फॉर्मूला क्या होता है सर? अगर हमें सेल्स पता चल जाए, हमें क्या पता चल जाए? सेल्स पता चल जाए। सेल्स हमारा दो चीजों को मिलके बनता है, एक बनता है break even point, break even point plus में आपका इसके अंदर होता है एम ओ एस, ठीक है। चलिए अब लगाते हैं हम एम ओ एस का फॉर्मूला। एम ओ एस हमारा, एम ओ एस होता है margin of safety profit divided by P V R. Sir M O S हमें परसेंटेज में पता है तो, लेकिन ये परसेंटेज का फॉर्मूला नहीं है, ये अमाउंट्स के टर्म्स में निकालता है, तो अमाउंट पता चलेगा हमें। तो अमाउंट कैसे पता चलेगा? प्रॉफिट कितने का है सर? तीस हज़ार। पीवीआर आपने निकाल लिया थर्टी परसेंट, तो जीरो पॉइंट थ्री, तीस हज़ार जीरो पॉइंट थ्री, सर ये एक लाख आ गया। एक लाख रुपए पता है क्या आ गया? मार्जिन ऑफ सेफ्टी। अब आपको एमओएस का परसेंटेज भी पता है और अमाउंट भी पता है, तो हम टोटल निकाल सकते हैं, परसेंटेज अमाउंट पता है। तो हम सेल्स पता है कैसे निकालेंगे sir? Sales is equal to, आप क्या करोगे, एमओएस का अमाउंट है हमारा एक लाख और इनटू में अगर हम कर दें, डिवाइडेड कर दें, कितने परसेंट एमओएस है सर? सर ये इक्वल टू ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी इंटू में हंड्रेड, मैथमेटिकल फॉर्म है थोड़ा सा, ट्वेंटी इंटू में हंड्रेड, सर ये आ गया पाँच लाख। पाँच लाख क्या आ गया? सेल आ गया, पाँच लाख रुपए आ गया ये सेल। अगर आपको पता है पाँच लाख रुपए का सेल है, एमओएस इसके अंदर ट्वेंटी परसेंट है, यानी कि एक लाख, तो ब्रेक इवन पॉइंट निकल जाएगा ना आपका, ब्रेक इवन पॉइंट निकल जाएगा। थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, इधर कर रहा हूँ इसको, बाकी का आपको पता है सेल्स कितने का है सर? सेल्स आ गया सर पाँच लाख का। आपको पता है एमओएस कितने का है? एमओएस है एक लाख, तो आपको पता चल जाएगा break even point. Sir break even point आ जाएगा यहाँ पे चार लाख रुपए का। तो इसको इस तरीके से सॉल्व करेंगे, जो कि हमारा पॉइंट नंबर था कौन सा, सिक्स। सेवन कहता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमें दे रखा है कितने का, सत्तर हजार का, और एक्चुअल और सेल दे रखा है हमें ये। तो सिंपल सी बातें निकाल लोगे, चार लाख में से सत्तर माइनस करोगे डायरेक्टली आ जाएगा। आठवां एक्चुअल सेल्स कहता है हमें यूनिट के टर्म्स में और मार्जिन, अभी हमने ये कर रखा है, तो ये दोनों पॉइंट आपको खुद करने होंगे। समझ में आया? कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं आप अच्छे से, बस ध्यान से पढ़िए। थोड़ा सा ट्रिकी चैप्टर है ये, चैप्टर एक बार निकल जाए तो फिर बहुत जल्दी जल्दी हमारा सिलेबस कवर हो जाएगा। तो मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस मैं आपको कवर करवा दूँ। नोट कर लीजिए इसको, मैं साइड हो जाता हूँ थोड़ा।